तो जैसे राम बोलकर करते हैं इसको नचाना स्टार्ट जे रहे हो तो भाई आज 22 जोनररी को एध्या जी में होगी स्री राम मंदिर की प्रांपरसितर जिसका पूरे भारत को ना जाने कितने टाइम से इंतजार था और आज फानिली वह सुप चीज होने वाली है जो कि हम सभी के लिए बहुत जीदा खुसी और गर्व की बात और ऐसे मोगी प्रगर हम कुछ इस पसल नहीं करेंगे तो भाई हमारे इस चैनल का मतलब ही कह रहे जाएगा तो हमने काफी सोचा के इंट्रेस्टिंग चीज की जा सकते है और फिर हमारे दिमांग में एक बात आई कि सरी राम जी जब लंका से और वापस लोटे थे वाई उस टाइम पे घंगोर अंदेरी रात दी जिसके और जैसे पूरे अध्या वासियों ने उनके स्वागत के लि तो भाई यह है वो मस्चिज जिसके स्क्माल करके अभी हम आपको कुछ स्पेसल दिखाने वाले हैं तो एक बार मैं आपको बता देता हूँ यह क्या है तो यह है भाई इस्टील वूल अलब इस्टील के बहुत ही पतले रेशे होते हैं तो अब यह करता क्या है वो भी में लगा देनी हमें आग और अब देखिएगा यह एक रहा है तो अभी तसाइट देखने में आपको कुछ खास ना लगाओ क्यूंकि अभी दिन है और राच में करने वाली चीज़े उस टाइम पे देखना मजा आ जाएगा और दूर से चीज़ भाई अभी इमने बहुत ऑडा सालिया था जब इतने सारे श्टील वूग को एक साथ जलाएंगे ना तो जो चान नी जो चमक होगी ना तो अभी राच होने का इंतजार करते हूं और फिस को ट्राई करते हैं तो भाई अभी काफी आदरास हो चुकी तो अब हमेबस अपने इस श्टील फूल में आग लगाना है और आग लगाने के भाई इसको गूल गूल नचाना है और ऊएक और देख नशार आता है चलू लगाते हैं इसमे आग और फिर देखते हैं क्या होता है। लिच्छ बाई जेस विराख टेस करते हैं रजाने चाहिए वोनो जेस विराख वोनो जेस विराख जेस विराख जैसा कि आपने देखा है कितना जदा स्चानदार निजारत देखने को मिला था बहुत ही बड़ी है तरीके से नाज रहा था डॉक्टर इस्टेंज वाला इफेक्ट आ रहा था एक दम और मैंने बोला था ना रात में जगमगार देंगे पूरी चाननी चाननी हो जाएगी तो उसी तरीके से चारो तरफ एक दम रौसनी उंजाला हो गया तो जो करना चाह र बताना और पसंद आयो वीडियो तो इसको लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि अपने चैनल पर ऐसे धूम तड़ा के और मज़ेदार वीडियो आते रहते हैं तो पसंद आयो तो लाइक जोर से कर दीजेगा और जैसे राम कमेंट्स में लिखना को भी एंड करते हैं